ये तो आपने जरूर सुना होगा कि आधे से ज़ादा बिमारिया पेट से शुरू होती हैं यानि कि जो हम खाते हैं अगर वो हेल्दी नहीं तो वो हमें बिमार कर सकता है मगर इन दिनों लोग काम के चक्कर में हेल्दी खाना नहीं खा रहे हैं इसके जगा पर fast food और oily खाना खा रहे हैं और इन सभी के कारण कई सारे बिमारिया शुरू हो रही हैं जिसमें किड्नी की समस्या भी शामिल है लेकिन किड्नी के बिमारी को कंट्रोल रखने के लिए आपको special diet follow कहनी चाहिए इसे को देखते हुए आज हम इस वीडियो के माध्यम से किड्नी बिमारी को कंट्रोल रखने के लिए एक special diet आपको बताने वाले हैं लेकिन पहले आपको इस बात को भी समझना चाहिए कि किड्नी के बिमारी में इस तरह का खाना क्यों नहीं खा सकते तो आपको बता दे कि किड्नी हमारे शरीर में खून को purify करती है अब अगर किड्नी में किसी भी प्रकार की दिक्कत होती है तो ये process रुख जाता है और toxic elements हमारी body में इखटा होने लगते हैं अब ऐसे में अगर खान पान में विशेज ध्यान नहीं दिया गया तो खाने के साथ toxic elements और बढ़ने लगते हैं अब यहाँ पर हमारा focus ये होना चाहिए कि हमें किड्नी के बिमारी को कम करनी के विशे में ध्यान देना पड़ेगा अब इसके लिए ज़रूरी है कि आप वो खाना खाएं जिसमें protein, potassium और yuria की मात्रा कम हो तो इसके लिए आप सबजियों में रोजाना घिया, तिंडा, तोरी, परवल, कच्चा पपीता, हरा कदू, हरे मिर्च और प्याज खा सकते हैं इसके अलावा पेशेंट को हफ़ते में एक बार पत्ता गोभी, लाल शिमला मिर्च, करेला, गाजर, मूली और उब्रे आलू की सबजी खानी चाहिए लेकिन ध्यान रहे कि ये सबजियां उबाल कर ही खानी है फलों में पेशेंट को सेब, नाश पाती, पपीता और अमरूत खिला सकते हैं लेकिन अमरूत को केवल बीज निकाल कर ही पेशेंट को खिलाना है ध्यान रहे कि किड्नी के मरीज को एक दिन में 100 ग्राम से जादा फल नहीं देने हैं साथ ही रात के समय पेशेंट को फल खानी से बचना चाहिए आपने तो सुना ही होगा कि किड्नी के बिमारी में टेरी प्रोड़क्स का सेवन नहीं करना चाहिए क्योंकि इसमें प्रोटीन की मातरा साधा होती है लेकिन डॉक्टर की पर्मीशन के बाद ही किड्नी के मरीज डबल टोन या गाई के दूद का सेवन कर सकते हैं तो वहीं कुछ मरीज हफते में एक बार पनीर भी खा सकते हैं इसके साथ ही आप एक बार एग वाइट भी ले सकते हैं लेकिन केवल डॉक्टर की सलह के बाद, तो वहीं बात करें कि किड्नी के बिमारी में आप कौन सा आनाज खा सकते हैं, तो इसमें आप गेहूं के आटे से बनी रोटी, धुली मूं की दाल, और अगर डॉक्टर सलहा दें, तो अरहर की दाल का सेवन और उबले हुए चावल ख पहले डॉक्टर की सलह सरूर ले, तो आज हमने जाना कि किड्नी के बिमारी को कंट्रोल में रखने के लिए किस प्रकार की डाइट को फॉलो करना चाहिए, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे अभी लाइक करें, साथ ही अगर हमारे चानल पर पहली बार आए है तो चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी न भूलें, ऐसे ही किड्नी से लेटिड और वीडियो के लिए बने रहें, हमारी साथ तब तक के लिए अपना खयाल रखें, हिल्दी रहें, नमस्कार